दोस्तों, Bangladesh की प्रधानमंत्री तो हैं हसीना, लेकिन आजकल उन्हें रोना पड़ रहा है क्योंकि भैया जी चुनाव सामने खड़े हैं, लेकिन देश में दंगा फसाद हो रखा है। कपड़ा मिलों के जो मजदूर हैं उन्होंने अपना भाड़ा बढ़वाने के लिए कपड़ा छोड़ो सड़कों को उधेड़ दिया है, देश में आग फूंक दी है। इस दौरान जबकि भैया जी हसीना का भविष्य अंधकार में लटका हुआ है, भारत तब भी चट्टान की तरह उनके पीछे खड़ा हुआ है। और वो भी भैया जी हमने नेपाल की रिक्वेस्ट को ठुकरा के Bangladesh का साथ दिया है। WHO के रीजनल डायरेक्टर की नियुक्ति होनी है, उस पद पर अभी भारतीय महिला बैठी हुई है, उनका कार्यकाल समाप्त हो गया है, तो अगला रीजनल डायरेक्टर कौन होगा? 1948 में जब ये पोस्ट बनी थी तब से लेकर आज तक इस पर कोई भी Bangladesh का नागरिक नहीं बैठा है। और भैया Bangladesh और नेपाल दोनों Modi साहब से प्रार्थना कर रहे थे कि भैया हमारे कैंडिडेट को सपोर्ट दे दो, दे दो, दे दो, लेकिन भैया जी भारत ने फाइनली शेख हसीना की बेटी को समर्थन दिया है और वो चुनाव जीत गई हैं। हालांकि यहाँ पर कहना जरूरी है कि नेपाल का जो कैंडिडेट था उसके पास एक्सपीरियंस ज्यादा था, लेकिन भैया ये जियोपॉलिटिक्स का खेल है, इसमें अनुभव से ज्यादा आपकी राजनीतिक संभावनाओं का महत्व ज्यादा होता है। शेख हसीना की जो पुत्री हैं उनको भविष्य में प्रधानमंत्री बनना है, ऐसी संभावना है, तो वो संभावनाएं और मजबूत करने के लिए भारत ने उनको सपोर्ट दिया है। और दोस्तों ये बात तो जग जाहिर है, पूरे Bangladesh में अगर हमें किसी से उम्मीद है तो वो सिर्फ शेख हसीना और उनकी बेटी से है, नहीं तो भाई साहब Bangladesh Pakistan बनने की राह पर चल कहाँ रहा है भैया जी, दौड़ रहे हैं वो तो। भारत की समस्याएं बढ़ जाएंगी अगर शेख हसीना हार जाती हैं तो। इसलिए Bangladesh का अगला चुनाव भारत के दृष्टिकोण से बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है और शेख हसीना की जीत सुनिश्चित करने के लिए भारत अपनी तरफ से जो भी बन पड़ रहा है वो निश्चित रूप से करता हुआ दिखाई दे रहा है। और दोस्तों Share Market में चल रही है डिस्काउंट की सेल, लेकिन उसका लाभ उठाने के लिए आपको सीखना पड़ेंगी टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस की दो दो कलाएं। किंतु उसके पहले ध्यान दीजिएगा, 1 जनवरी 2024 से हमारे चारों आत्मनिर्भर investor futures and options course की फीस डबल डबल होने जा रही है। इसलिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अपना पसंदीदा आत्मनिर्भर investor futures and option course अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।